हेलो दोस्तों, Readers Books Club में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे बुक जिसका नाम है deep work, जिसे cal newport ने लिखा है। author बिना ध्यान भटकाए कॉन्सेंट्रेट करने की कला को सीखने में विशेष रुचि रखते हैं और उनका ऐसा मानना है कि ये सबसे कीमती कौशल है जो लोगों में खत्म होता जा रहा है। उन्होंने so good they can't ignore you और टीन स्टूडेंट्स में भी पॉपुलर किताबें लिखी हैं जो एडवाइस से भरी हुई हैं। deep work एक गाइड है जो इस बारे में है कि कैसे इस भटकी हुई दुनिया में फोकस सफलता पाएं। ये किताब उनके लिए बहुत अच्छी है जो उस काम में बेहतर होना चाहते हैं जो पहले से ही करते हैं, अपने काम को मास्टर करना चाहते हैं और बेहतर रिजल्ट्स चाहते हैं। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जी रहा कोई भी इंसान डिस्ट्रैक्शन की भरमार के बारे में अच्छे से जानता है। ये वीडियो आपको इससे बचने और अपने काम को मास्टर करने में मदद करेगी। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं, इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को इमीडिएटली लाइक कर दें। आप हमारे चैनल को ज्वाइन करके लाइव बुक वर्कशॉप्स के भी बेनिफिट ले सकते हैं। हमारा चैनल यूट्यूब के बेस्ट समरी चैनल में से एक है। हमारी वीडियोस कभी-कभी थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि हम वीडियो और बुक के कंटेंट पर कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना जरूरी है। The deep work hypothesis. Deep work करने की क्षमता तेजी से रेयर होती जा रही है, साथ ही ये हमारी इकोनॉमी के लिए बहुत ही कीमती है, जिसके कारण वो लोग जिनके पास ये कौशल है, जिन्होंने इसे अपनी वर्क लाइफ का हिस्सा बना लिया है, वही सफल हो पाएंगे। author ने पहले deep work हाइपोथेसिस को जाना है और उसे सपोर्ट करने का सबूत दिया है। उन्होंने deep work करने के फायदे भी बताए हैं। उन्होंने चार कोर rules इस्तेमाल किए हैं कि कैसे आपके दिमाग को ट्रेन करने के लिए इस हाइपोथेसिस का फायदा लें जिससे आपकी वर्किंग हैबिट बदल सके। The deep work hypothesis. अब हम दो तरह के लोगों को समझेंगे जो इस तरह उभरते हुए डिजिटल दौर में सफल होंगे। वो लोग जो इंटेलिजेंट मशीन्स और टेक्नोलॉजी के साथ काम कर सकें, और वो लोग जिन्हें उनके वर्क फील्ड में स्टार माना जाता है। इन सफल वर्कर्स की दो सबसे जरूरी खासियत है, मुश्किल काम को लेने की क्षमता और उसे तेजी से मास्टर करना, और दूसरा ऐसा कंटेंट, प्रोडक्ट्स, सर्विसेज को बनाना जो स्पीड और क्वालिटी दोनों में अच्छे हों। तो सवाल ये उठता है कि आप ये क्षमता कैसे पाएंगे। यहाँ पर ही deep work का कॉन्सेप्ट आता है। अगर आप deep work नहीं कर सकते हैं तो आपको इन दोनों मनचाही खासियतों के साथ स्ट्रगल करना पड़ेगा। लर्निंग हार्ड थिंग्स। मुश्किल चीजों को तेजी से सीखने का एक ही तरीका है, बिना भटके ध्यान दें। एफिशिएंट बनने के लिए आपको deep work करना होगा। मुश्किल चीजें कॉम्प्लेक्स होती हैं और आपको उन्हें अपना सारा अटेंशन और फोकस देना होगा। हाई क्वालिटी वर्क प्रोड्यूस करने के लिए आपको टाइम और इंटेंसिटी ऑफ फोकस दोनों देना पड़ेगा। हाई क्वालिटी का कंटेंट, वर्क, सर्विसेज प्रोड्यूस करने के लिए आपको एक ही काम पर लंबे वक्त तक ध्यान देना होगा, बिना ध्यान भटकाए। आपका गहरा ध्यान ही आपका बेस्ट काम प्रोड्यूस कर सकता है। Why is deep work rare? Deep work rare क्यों है? बहुत से बिजनेसेस ऐसे कल्चर को फॉलो करते हैं जिसमें लगातार कनेक्टेड रहना, रिक्वेस्ट को तेजी से रिस्पॉन्स देना और ज्यादा एक्सपोजर को बढ़ावा देते हैं। ये बिहेवियर्स ही एम्प्लॉय की deep work करने की क्षमता पर असर डालते हैं। इसका एक ही सीधा सा कारण है, क्योंकि ये आसान है। आजकल वर्कर्स बढ़ता हुआ विजिबल बिजनेस चला रहे हैं क्योंकि उन्हें अपनी वैल्यू दिखाने का कोई और तरीका नहीं मिल पाता है।
Busyness as proxy for productivity. अपनी जॉब में प्रोडक्टिव और वैल्यूबल होने का क्या मतलब है? इसके इंडिकेटर के बिना बहुत से काम विजिबल मैनर में करते हुए बहुत से नॉलेज वर्कर फिर से प्रोडक्टिविटी के इंडस्ट्रियल इंडिकेटर की तरफ जा रहे हैं। author यहाँ समाप्त करते हैं, deep work मुश्किल है और शैलो काम आसान है, और आपके काम के क्लियर गोल्स के बिना दिखाई देने वाली बिजीनेस जो शैलो वर्क को घेर लेती है, खुद को बचाकर रखने वाली बात बन जाती है। Why should we perform deep work? Deep work क्यों करना है? deep work एक एक्टिविटी है जो फ्लो स्टेट बनाती है। फ्लो स्टेट एक फ्रेज है जिसे साइकोलॉजिस्ट मिहाली ने अपने दिमाग को एक हद तक खींचने और ध्यान देने को समझाने के लिए इस्तेमाल किया है। और जैसे कि हमने सीखा है, फ्लो से खुशी बनती है। इन दोनों को मिलाने से हमें गहराई की तरफदारी का एक और पॉइंट मिलता है। गहराई तक जाने से हमारी सोच ऐसी बनती है जिससे हमारी जिंदगी बेहतर बनती है। ये साफ हो गया है कि अपने काम का असली मतलब निकालने का deep work ही जवाब है। ये आपके कौशल को बढ़ाने में आपकी मदद कर सकता है और एक डिस्ट्रैक्टेड जॉब को ऐसे काम में बदल सकता है जो सेटिस्फाइंग, मीनिंगफुल और सफल हो। हाउ, पर यह सब कैसे होगा? चार ऐसे कोर rules हैं जिनसे आप deep work का फायदा ले सकते हैं और अपने काम को मास्टर कर सकते हैं। Work deeply. Deep work की आदत को बढ़ाने का तरीका है अपने अच्छे इरादों से आगे जाना और अपनी वर्क लाइफ में रूटीन को ऐड करना। यह आपकी लिमिटेड विल पावर को कम करने के लिए बना है, जो ना टूटने वाले ध्यान के लिए जरूरी है। कुछ पॉइंट्स जो deep work सेशन से मैक्सिमम लेने के लिए क्रूशियल हैं। डिसाइड करें कि आप कहां और कितनी देर के लिए काम करेंगे। ऐसा जोन बनाएं जहां आप ध्यान लगा सकें। जब आप काम शुरू करेंगे तो आप काम कैसे करेंगे, आपके प्रोसेस क्या हैं, आप अपने काम को कैसे सपोर्ट करेंगे। क्या आपको शुरू करने से पहले ठीक से फ्यूल चाहिए या कुछ हल्की एक्सरसाइज ट्राई करनी है। author ने डाउन टाइम और फ्रीडम की जरूरत बताई है। ये आपको वो वक्त देता है जो आपको deep work करने के लिए चाहिए होता है। डाउन टाइम यानी कि रेस्ट टाइम आपके इंसाइट को सुधारता है। डाउन टाइम काम के लिए जरूरी एनर्जी को रिचार्ज करता है। एक दिन में आपके पास deep work के लिए लिमिटेड क्षमता होती है, इसलिए इसे दिन के वक्त करने की कोशिश करें और शाम का वक्त डाउन टाइम के लिए इस्तेमाल करें। एम्ब्रेस बोर्डम, बोरियत को एंजॉय करें। हमारी तेजी से भागती हुई जिंदगी में हमारा दिमाग रिवायर्ड हुआ है और ये डिस्ट्रैक्शन की उम्मीद और रिक्वेस्ट करता है। हम पोटेंशियल बोर्डम में कभी भी अपना स्मार्टफोन चेक करते हैं, चाहे आप लाइन में वेट कर रहे हो या आपका फ्रेंड वॉशरूम गया हो। इसका मतलब है हमारा दिमाग डिस्ट्रैक्शन को ढूंढता है। deep work के लिए कोई जगह ही नहीं बचती। हम डिस्ट्रैक्शन से ब्रेक लेने की जगह अपना स्केड्यूल रीअरेंज कर लेते हैं, बल्कि हमें इन डिस्ट्रैक्शन के लिए फोकस से ब्रेक लेने चाहिए। इसको करने के लिए आप मेडिटेशन शुरू कर सकते हैं। प्रोडक्टिव मेडिटेशन का यही गोल है कि आप फिजिकली ऑक्यूपाइड हों पर मेंटली नहीं। वॉकिंग, जॉगिंग, ड्राइविंग, शावरिंग और अपनी वेल डिफाइंड प्रोफेशनल प्रॉब्लम पर ध्यान लगाएं। एक सफल प्रोडक्टिव मेडिटेशन का यही तरीका है कि अपनी परेशानी पर लगातार वापस ध्यान लाया जाए और ऐसा जब भी करें जब आपका दिमाग भटके। फायदा लेने के लिए आपको ये लगातार प्रैक्टिस करना होगा। जब आप मेडिटेशन शुरू करते हैं तो आपका दिमाग विरोधी की तरह बर्ताव करता है और बेकार के मगर मजेदार ख्यालों को सोचता है। जब भी आपका ध्यान परेशानी से भटकने लगे तो खुद को याद दिलाएं कि आप इसे बाद में सोच सकते हैं और अपने ध्यान को वापस लाएं।
क्विट सोशल मीडिया इंटरनेट हमारी जिंदगी का बेजोड़ हिस्सा है और आपको इसका इस्तेमाल अचानक से नहीं रोकना चाहिए। हालांकि आपको सोशल मीडिया को छोड़ने का चैलेंज लेना चाहिए और शुरू में सिर्फ 30 दिनों के लिए ये करें। क्या सोशल मीडिया के बिना वाले दिन उन दिनों से बुरे हो सकते हैं जब आप फेसबुक को चेक कर पाते हैं? क्या कोई ध्यान या फिक्र करता है कि आप सोशल मीडिया इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं? आपको बस सोशल मीडिया यूज करना बंद कर देना है, बिना अकाउंट डिलीट करे और ऑफिशियली अनाउंस किए। Deep Work करने के लिए आपको एक्टिवली इस डिस्ट्रैक्टेड कनेक्टेड वर्ल्ड को रिजेक्ट करना होगा। आपको इंटरनेट को एंटरटेनमेंट के तौर पर इस्तेमाल करना बंद करना होगा। अपने दिमाग के साथ ज्यादा मीनिंगफुल चीजें करें। इससे सेमी कॉन्शियसली नेट ब्राउज करने के बदले आपकी फीलिंग ज्यादा भरपूर होगी। अगर आप एंटरटेनमेंट साइट से अपना वक्त और ध्यान बचाना चाहते हैं तो अपने दिमाग को कुछ और दें। इससे आप ना सिर्फ भटकने से बचेंगे, बल्कि शायद आप पहली बार जीने का मतलब समझेंगे, ना कि सिर्फ एग्जिस्ट करने का। Drain the shallows. Shallow work को शक की निगाह से देखें, क्योंकि इसका नुकसान अक्सर बहुत कम आंका जाता है और इसका फायदा बहुत ज्यादा आंका जाता है। इस तरह के काम को खत्म नहीं किया जा सकता है, पर आपको इसे सिर्फ उस पॉइंट तक सीमित रखना चाहिए जब तक ये आपकी मेहनत का पूरा फायदा लेने पर असर ना डाले। आपको अपना पूरा दिन स्केड्यूल करने से शुरुआत करनी है। इस स्केड्यूल को अडॉप्ट और मॉडिफाई करने के लिए ओपन रहें। इस स्ट्रक्चर का मतलब है कि आपके पास शैलो वर्क में फंस जाने के बहुत कम मौके हैं। अगर आपके स्केड्यूल का कोई स्ट्रक्चर नहीं होगा और वो ओवर फ्लेक्सिबल होगा तो आप खुद को सोशल मीडिया पर बेकार के काम और फालतू में नेट ब्राउज करता हुआ पाएंगे। स्ट्रक्चर के साथ आप इंश्योर करते हैं कि आप रेगुलरली न्यू आइडिया सोच पाएंगे या किसी चैलेंजिंग काम पर गहराई से काम कर पाएंगे। इस तरह के कमिटमेंट से ही इनोवेशन होती है। स्ट्रक्चर्ड अप्रोच का फायदा है कि आप साफ देख सकते हैं कि कितना वक्त आप Deep Work कर रहे हैं और कितना वक्त शैलो वर्क पर खर्च कर रहे हैं। इसके रेशो को समझें और अपने टाइम को एडजस्ट करें ताकि दिन का ज्यादातर वक्त Deep Work पर ध्यान देने में बीते। कुछ टिप्स हैं जो शैलो वर्क से बचाती हैं और Deep Work को एनकरेज करती हैं। कोशिश करें जो लोग आपको मेल करते हैं वो ज्यादा काम करें। सेंडर फिल्टर्स बनाएं ताकि आप ज्यादा important mails time wasting email से अलग कर सकें। जब आप मेल्स का रिप्लाई करें या मेल भेजें तब ज्यादा काम करें। छोटे जवाब ना दें जिसकी वजह से बाद में ज्यादा काम करना पड़ सकता है। ईमेल के साथ एफिशिएंट बने। जिन कामों को तुरंत किया जा सकता है उन्हें ना टालें। रिस्पॉन्स ना करें। हर चीज का जवाब देना जरूरी नहीं है। आपको इसके साथ कंफर्टेबल होना होगा, पर जल्द ही आप इसके फायदे देख पाएंगे। Stop being busy. Deep work सबके लिए नहीं है। इसके लिए आपकी आदतों में बड़े बदलाव और मेहनत की जरूरत है। बहुत से लोगों के लिए ईमेल, मैसेजिंग और सोशल मीडिया की नकली बिजीनेस में ही आराम है, जबकि डीप लाइफ मांगती है कि आप बहुत कुछ पीछे छोड़ दें। जो चीज आप कर सकते हैं उसे बेस्ट बनाने के लिए मेहनत करना मुश्किल है, क्योंकि इस फोर्स से आपको पता चलता है कि शायद आपका बेस्ट अभी तक उतना अच्छा नहीं है। रिच और प्रोडक्टिव जिंदगी की सड़क Deep Work से होकर गुजरती है, जो आपके दिमाग को उसकी क्षमता तक काम करने देती है और आपके आराम और डर से ऊपर उठाती है। ये पूरी तरह पॉसिबल है और एक बार आपने शुरू कर दिया, आप मुड़कर नहीं देखेंगे।
तो दोस्तों, मुश्किल काम को आसानी से करने और अच्छे कंटेंट, प्रोडक्ट्स, सर्विसेज बनाने के लिए आपको deep work करना होगा। Deep work रेयर है क्योंकि शैलो वर्क आसान है। Deep work करना मुश्किल है, पर जब आप शुरू कर देंगे तो आप फायदे देख पाएंगे। Deep work के चार rules हैं जो आपकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं। Work deeply, embrace boredom, quit social media, drain the shallows. Thank you दोस्तों, I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। I hope आप इस वीडियो के बाद अपनी लाइफ में deep work को इंप्लीमेंट कर पाएंगे। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और कमेंट भी कर दें। इससे हमारा मोटिवेशन कंसिस्टेंटली बढ़ता है। आप हमारे चैनल को ज्वाइन करके लाइव बुक वर्कशॉप के भी बेनिफिट ले सकते हैं। आप हमें हमारे इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम पर भी फॉलो करें। और अगर आप हमसे कोलैबोरेशन या प्रमोशन में हेल्प लेना चाहते हैं तो हमें ईमेल करें। अगर आपको लगता है ये वीडियो दूसरे लोगों को भी लाइफ में हेल्प कर सकती है तो सबके साथ इसे शेयर भी करें। जल्दी मिलेंगे और भी बेहतर वीडियो के साथ। Thank you so much.